तो आज की जो वीडियो है वो एक ऐसे स्कैम के बारे में है जो पिछले कुछ मेहिनों से काफी जादा हो रहा है मेरा ये वीडियो बनाने का मक्सद सिर्फ आपको अवेर करना है ताकि आप भी इस तरह के फ्रॉड में फस न जाएं और अगर आप अल्रेडी फस चुके हैं तो ये वीडियो को पूरा देखें मैं इस वीडियो में आपको उसका सॉलिशन भी बता दूँगा तो चलिए सुरू करते हैं मगर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी इनफर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए आप सस्क्राइब कर लें तो ये इस कैम सुरू होता है आपके वाटसेप से सबसे पहले आपके वाटसेप पे एक वीडियो कॉल आएगा आप जैसे ही वाटसेप कॉल हिसीव करोगे तो सामने एक लड़की होगे जो कि बातों ही बातों में अपने कपड़े उतारने लगेगी और वो ये सब रिकॉर्ड कर लेगी और फिर उसके बाद वो लड़की आपको ब्लेक मिल करना शुरू कर देगी आपसे पैसे माञ़े जाएंगे और अगर आप डर कर पैसे दे देंगे तो बात यहीं पे नहीं रुकेगी यह आपको आगे भी ब्लेक मिल करेंगे वो कैसे मैं आपको पूरा समझाता हूं Actually, मैं इस scam में तीन लोग सामिल होते हैं एक वो लड़की जो वीडियो कॉल पे आपसे बात करेगी दूसरा एक फेक आदमी जो कि CBI officer बनके आपको कॉल करेगा और एक जो कि social media manager बनके आपको कॉल करेगा तो तीन लोग इस scam में सामिल होते हैं और ये तीनों कैसे fraud करते हैं मैं अभी आपको explain करता हूँ तो जब लड़की आपको blackmail करना शुरू कर देगी और आप पैसे नहीं देंगे तो उसके बाद आपको एक आदमी का call आएगा जो कि खुद को social media manager बताएगा वो बोलेगा कि आपका एक वीडियो उसके पास आया है और वो आपको blackmail करेगा कि अगर आप पैसे नहीं दोगे तो वो वीडियो वो upload कर देगा और viral कर देगा और बात यहीं तक नहीं रुकेगी अगर आप तब भी पैसे नहीं दोगे तो फिर एक fake इनसान कॉल करेगा और खुद को या तो CBI officer बताएगा या IPS अधिकारी बताएगा और वो भी सेम बात बोलेगा कि उसके पास एक वीडियो आई है जिसमें कि आप हो और आपको धमकी देगा कि आपके खिलाफ action लेगा ताकि आप पैसे दे दो मगर आपको डर कर पैसे नहीं देने है क्योंकि ये सब पूरा पूरा scam है ना तो वो police officer असली होता है ना ही वो social media manager और ना ही वो लरकी ये सब मिलके आपके साथ fraud कर रहे होता है अगर ऐसा कोई call आपके पास आता है और अगर आप call receive भी कर लेते हैं तो आपको इसका complain cybercrime branch में करना है आपको simply internet पर जाना है और वहाँ type करना है cybercrime.gov.in और अपने नजदे की cybercrime branch में बात करनी है I know इन चीजों को deal करना काफे ज़्यादा तकलीब दे होता है क्योंकि समाज कुछ भी नहीं समझता है लोगों को लगता है आप ही guilty हो और आपको डर लगता है अगर वीडियो वायरल हो गया तो मेरा relationship खराब हो जाएगा लोग मेरे वारे में क्या सोचेंगे और ये सब समझ कर आप पैसे दे देते हैं तो यहाँ पर आपको थोड़ा brave बनना पड़ेगा आपको लोगों को समझाना परेगा कि आपके साथ जो हुआ है वो scam है आप चाहें तो YouTube पे बहुत सारे ऐसी वीडियो हैं आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि लोग भी जागरूख हो सकें और आपको तुरंथी तुरंथ cybercrime branch में complain करनी है मगर पैसे नहीं देने है I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगे हो सके तो ये वीडियो अपने family में और दोस्तों के बीच आप share कर दें ताकि वो भी इस fraud से बच सकें क्योंकि ये fraud अभी के time में काफी तीजी से फैल रहा है अगर आप share करेंगे तो हो सकता है वो इस fraud से बच जाए और अगर मेरे चैनल को support करना चाहते हैं तो आप subscribe बटन दबा सकते हैं इस चैनल पर आपको ऐसे ही informative वीडियो मिलती रहेगी तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद